प्रिय विद्यार्थियों, इस वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है। आज हम बीए पार्ट फर्स्ट राजनीति विज्ञान पेपर सेकंड में मनु के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। मनु के दर्शन में परराष्ट्र संबंधों के बारे में हम अध्ययन कर रहे थे और इसमें हमने कल की वीडियो में ये देखा कि मनु ने परराष्ट्र संबंधों को दो भागों में विभाजित किया है। एक परराष्ट्र संबंधों का सैद्धांतिक भाग और दूसरा है परराष्ट्र संबंधों का व्यवहारिक भाग। परराष्ट्र संबंधों के सैद्धांतिक भाग में मनु ने तीन तत्वों को सम्मिलित किया है, नीति के उपाय, षड्गुण नीति, सिद्धांत। तो नीति के उपायों के बारे में कल अध्ययन कर चुके हैं और उसमें हमने ये देखा था कि मनु ने चार प्रकार की नीतियों का उल्लेख किया है, साम, दान, भेद और दंड नीति। इनका विस्तृत अध्ययन हम कर चुके हैं और इस सैद्धांतिक भाग में जो दूसरा पक्ष है वो आता है षड्गुण नीति या षाड़गुण नीति भी जिसे कहा जाता है। तो षाड़गुण नीति का मतलब ये है कि एक राज्य के द्वारा दूसरे राज्य के प्रति किसी विशिष्ट परिस्थिति में अपनाई जा सकने वाली विवेक सम्मत नीति को षड्गुण नीति के नाम से जाना जाता है। अर्थात इसका मतलब ये हुआ कि मनु ने इस बात का उल्लेख किया है कि एक राज्य दूसरे राज्य के प्रति एक परिस्थिति विशेष में कौन सी नीति अपनाए, इसके लिए उसने छह प्रकार की नीतियों का उल्लेख किया है और इन छह नीतियों को षड्गुण नीति के नाम से जाना जाता है। इनमें संधि, विग्रह, आसन, यान, द्वेदी भाव और संश्रय प्रमुख रूप से है। तो इस तरह से उन्होंने छह गुणों वाली नीति को विभाजित किया है। सबसे पहले हम संधि लेते हैं। संधि का मतलब होता है कि दो राजाओं में कुछ शर्तों के आधार पर मेल हो जाना संधि कहलाती है। मनु ने संधि के दो प्रकारों का उल्लेख किया है, एक समान कर्मा संधि और दूसरा है असमान कर्मा संधि। परामर्श दिया है कि यदि संधि के माध्यम से भविष्य में किसी प्रकार की लाभ की संभावना हो तो संधि का सहारा लेना चाहिए, यानी संधि करनी चाहिए। दूसरा उन्होंने विग्रह नीति का उल्लेख किया है। तो विग्रह का मतलब होता है कि सशस्त्र आक्रमण करना, यानी शत्रु का अपकार करना, उसको हानि पहुंचाना, उस पर आक्रमण करना, ये विग्रह कहलाता है। और मनुस्मृति में दो प्रकार के विग्रहों का उल्लेख किया गया है।
पहला विग्रह शत्रु पर विजय प्राप्त करने के लिए यदि शत्रु पक्ष की कमजोरियों का फ़ायदा उठाकर उस पर आक्रमण किया जाता है तो ये विग्रह का प्रथम प्रकार कहलाता है। और यदि राजा के द्वारा किसी मित्र पर किए गए आक्रमण के प्रतिकार में अगर विग्रह की नीति को अपनाया जाता है तो ये इसका द्वितीय भेद कहलाता है। मनु ने इस संबंध में राजा को परामर्श दिया है कि विग्रह की नीति को तभी अपनाया जाना चाहिए जबकि राज्य की सभी प्रकृतियाँ उसके अनुकूल हो, यानी राज्य शक्तिशाली हो और राज्य की जो प्रकृतियाँ हैं, राज्य की जो शक्तियाँ हैं, वो सारी मजबूत हों, तभी विग्रह की नीति का पालन करना चाहिए। तीसरा है आसन। आसन का मतलब होता है युद्ध की प्रतीक्षा में शांत बैठे रहना आसन कहलाता है। तो एक तरह से ये उपेक्षा की नीति है जिसमें जो राज्य होता है वो आक्रमण के स्थान पर युद्ध की प्रतीक्षा में बैठा रहता है। और इसके भी मनु ने दो प्रकारों का उल्लेख किया है कि यदि राजा की सेना या उसका कोष कमज़ोर हो गया है, क्षीण हो गया है, तो ऐसी स्थिति में आसन नीति का पालन करना चाहिए। और यदि मित्र के द्वारा अनुरोध किए जाने पर युद्ध के स्थान पर आसन धारण किया जाता है तो ये द्वितीय आसन कहलाता है। यानी यदि राज्य आर्थिक रूप से और सैनिक रूप से कमज़ोर है तो वो आसन का सहारा ले सकता है, अथवा शत्रु मित्र राज्य के अनुरोध पर भी आसन का सहारा लिया जा सकता है। तो मनु ने ये कहा है कि आसन की नीति को केवल उसी स्थिति में अच्छी रहती है जब राज्य ये सोचता है कि शत्रु की तुलना में उसकी आर्थिक और सैनिक स्थिति काफ़ी कमज़ोर है या इतनी सक्षम नहीं है कि शत्रु पर विजय प्राप्त की जा सके, तो ऐसी स्थिति में आसन नीति को अपनाना चाहिए। अगली नीति यान नीति आती है। यान का अर्थ होता है शत्रु पर चढ़ाई करना या शत्रु पर आक्रमण कर देना यान कहलाता है। और इस नीति को मनु ने तभी अपनाने की सलाह दी है कि जब राज्य शक्तिशाली हो और उसका जो विरोधी राज्य है, शत्रु राज्य है, वो चारों तरफ विपत्तियों से घिरा हुआ हो या उसकी स्थिति कमज़ोर हो, तो ऐसी स्थिति में यान की नीति को अपनाया जाना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने अगली नीति अपनाई है संश्रय।
बलवान राज्य की शरण में जाना, यानी किसी शक्तिशाली राजा की शरण में जाना संश्रय की नीति कहलाती है। और मनु ने ये कहा है कि इस नीति को केवल तभी अपनाना चाहिए जब उसे प्रतीत होता है कि उसका जो शत्रु राज्य है वो शक्तिशाली है और ऐसी स्थिति में उससे मुकाबला करना सीधे संभव नहीं है तो किसी बलवान राजा से शरण प्राप्त कर लेनी चाहिए। तो उसको उन्होंने संश्रय नीति कहा है। इसके अलावा द्विधि भाव नीति है और द्विधि भाव की मतलब ये होता है कि इसमें संधि एवं विग्रह की नीतियों को एक साथ काम में लिया जाता है। तो मनु ने द्विधि भाव में दो गुणों वाली नीति का उल्लेख किया है, जिसमें उसने ये कहा है कि एक राजा अपनी सेना के कुछ अंश को किसी स्थान पर सेनापति के अधीन रखकर स्वयं कहीं और रहता है तो ये नीति द्विधि भाव कहलाती है। इसमें सेना का जो कुछ भाग है वो शत्रु से रक्षा हेतु सेनापति के अधीन रखकर युद्ध करता रहता है और दूसरी सेना का भाग राजा के साथ सेना रहकर राजा को सुरक्षित रखती है और राजा ऐसी स्थिति में अपनी शक्तियों को बढ़ाता रहता है, मित्रों की संख्या बढ़ाता है। तो इस तरह की दो अलग अलग प्रकार की नीतियाँ अपनाई जाती है। सेना को दो अलग अलग भागों में या अंशों में विभाजित किया जाता है, जिसमें एक से, सेना का एक भाग सेनापति के नियंत्रण में शत्रु से मुकाबला करता है और दूसरा भाग राजा की सुरक्षा करता है। तो इस प्रकार की नीति को द्विधि भाव के नाम से जाना जाता है। यहाँ कौटिल्य और मनु में थोड़ा अंतर है। कौटिल्य ने के अनुसार जो द्विधि भाव है वो एक तरह की दोहरी नीति है। इसमें किसी राजा के एक, इसमें एक राजा के द्वारा संधि और विग्रह इन दोनों प्रकार की नीतियों को एक साथ में काम में लिया जाता है। तो ये कौटिल्य ने इसे द्विधि भाव कहा है, जबकि मनु ने द्विधि भाव का मतलब ये होता है कि सेना को दो अलग अलग हिस्सों में, दो अलग अलग भागों में विभाजित किया जाए, एक सेनापति के नियंत्रण में रहे और दूसरा राजा की सुरक्षा का काम करे। तो उसको उन्होंने द्विधि भाव दी है। तो इस तरह से मनु ने षड्गुण नीति का उल्लेख किया है और इसमें उन्होंने कहा है कि एक राजा को आवश्यकता के अनुसार अपनी स्थिति को देखकर, परिस्थितियों को देखकर और विवेक सम्मत नीति को अपनाना चाहिए, तभी उसे अधिकतम लाभ प्राप्त हो सकता है।